हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं visvaa. तो आज हम Microsoft Excel में एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज समझने जा रहे हैं। अब मान लीजिए कि इस टेबल में हमें किसी खास सेल को लेफ्ट राइट या ऊपर नीचे मूव कराना तो हम कैसे कराएंगे? सपोज मैं यहाँ पर ये सेल सेलेक्ट कर लेता हूँ एकदम बीच में, ठीक है। आप सिंगल सेल भी सेलेक्ट कर सकते हैं और आप मल्टीपल सेल भी सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे तीन चार जितनी मर्जी सेल चाहो चाहे सेलेक्ट कर सकता हूँ। तो मैं समझाने के लिए दो सेल सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब इसको हम राइट मूव कराएंगे। तो इसके बाद हमें क्या करना है, ऊपर के रिबन में होम टैब पे जाना है। ये रहा होम टैब, इस पर क्लिक कर दीजिए। तो उसके बाद राइट साइड में चलिए और यहाँ पर आपको सेल वाले सेक्शन पे ये देखिए इंसर्ट का ऑप्शन मिलता है, इसके ड्रॉप डाउन पे क्लिक करिए और पहला वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। तो जब कर्सर यहाँ पर आप ले जाएंगे तो ये आपको दिखाएगा भी कि, एक सेकेंड, ये दिखाएगा भी कि इंसर्ट सेल के लिए आप यहाँ पे इंसर्ट सेल रो कॉलम मतलब इनटू टी शीट और टेबल, ठीक है। मतलब सेल रो और कॉलम आप यहाँ पर इंसर्ट कर सकते हैं। जितने रो सेलेक्ट करेंगे, जितने सेल सेलेक्ट करेंगे, जितने कॉलम सेलेक्ट करेंगे, उसी हिसाब से मतलब वो इंसर्ट होंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने दो सेलेक्ट किया हुआ है। तो हमें क्या करना है, इंसर्ट सेल पे क्लिक कर देते हैं। मतलब दो सेल हमने सेलेक्ट करी है, तो यहाँ पर इस इंसर्ट सेल पे हम क्लिक कर देते हैं। तो ये देखिए छोटा सा विंडो यहाँ पर ओपन हो गया। अब ये आपसे पूछ रहा है कि आपको राइट शिफ्ट करना है या नीचे शिफ्ट करना है या पूरी रो करना है या पूरी कॉलम करना है। तो मान लीजिए कि हम राइट शिफ्ट करना चाहते हैं, तो यहाँ पे ओके पे जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो देखिए क्या होता है। ये देखिए ये दोनों सेल यहाँ से आगे मतलब राइट की तरफ शिफ्ट हो गई, ठीक है।